कांग्रेस में टिकट बंटवारे को लेकर फंसा पेच सुलझ गया है। बीजेपी की दूसरी सूची के आने के बाद आखिरकार कांग्रेस ने भी राजस्थान विधानसभा के लिए प्रत्याशियों की अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में कांग्रेस ने 33 उम्मीदवारों को जगह दी है। कांग्रेस की हॉट सीट की बात करें तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को सरदारपुरा से टिकट मिला है, तो वहीं SachinPilot को टोंक से चुनाव लड़ाया जा रहा है। आइए जानते हैं पहली सूची में किन-किन को मिली है जगह। नोहर से अमित चाचन, कोलायत से भंवर सिंह भाटी, सदुलपुर से कृष्णा पुनिया, सुजानगढ़ से मनोज मेघवाल, मंडावा से रीटा चौधरी, लक्ष्मणगढ़ से गोविंद सिंह डोटासरा, विराटनगर से इंद्राज सिंह गुर्जर, मालवीय नगर से डॉक्टर अर्चना शर्मा, सांगानेर से पुष्पेंद्र भारद्वाज, मुंडावर से ललित कुमार यादव, अलवर से टीकाराम जूली, सिकराय से ममता भूपेश, सवाई माधोपुर से दानिश अबरार, टोंक से SachinPilot, लाडनू से मुकेश भाकर, डिडवाना से चेतन सिंह चौधरी, जायल से मंजू देवी, डेगाना से विजयपाल मिर्धा, परबतसर से रामनिवास गवारिया, ओशिया से दिव्या मदेरना, सरदारपुरा से अशोक गहलोत, जोधपुर से मनीषा पवार, लूनी से महेंद्र विश्नोई, बायतू से हरीश चौधरी, वल्लभनगर से प्रीति गजेंद्र सिंह शक्तावत, डूंगरपुर से गणेश गोगरा, बागीदोड़ा से महेंद्रजीत सिंह मालवीय, कुशलगढ़ से रमीला खाडिया, प्रतापगढ़ से रामलाल मीणा, भीम से सुदर्शन सिंह रावत, नाथद्वारा से सीपी जोशी, मांडलगढ़ से विवेक धाकड़, हिंडोली से अशोक चांदना।